यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
Omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि हमारे जीवन के दुख व परेशानियों का कारण हमारे अंदर ही छिपी हुई कमजोरियां, हमारे अपने ही विकार हैं। हम सभी अपने जीवन में आए हुए इन विकारों यानी क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, इन सभी से छुटकारा प्राप्त करना चाहते हैं। लेकिन ये भी सत्य है कि कहीं ना कहीं हम इन विकारों को अपने कार्य व्यवहार में प्रयोग में भी ला रहे होते हैं, या यूं कहें कि कहीं ना कहीं हम इन विकारों से मुक्त होना ही नहीं चाहते हैं। अपने भीतर छिपी हुई इन कमजोरियों और इन विकारों को हम कैसे परखें और इन्हें कैसे अपने जीवन से सदा के लिए निकालें, आज इसी विषय की गंभीरता को गहराई से समझेंगे ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा। और इनके स्पष्टीकरण के लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
Omshanti.
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 27 जुलाई 1971 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है बुद्धि रूपी नेत्र क्लियर और पावरफुल बनाओ। भाई साहब, कल हमने बहुत कुछ अपने बुद्धि रूपी नेत्र को क्लियर कैसे रखें उसके बारे में जाना। तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि दीपावली पर पुराने चौपड़े खत्म कर नए रखते हैं ना, तो आप लोगों ने भी सच्ची दीपावली मनाई, दीपक भी अविनाशी जगाया, पुराने प्रवृत्ति के स्मृति का व पुराने संस्कारों का चोपड़ा भी खत्म किया। जैसे स्मृति वैसे संस्कार बनते हैं। तो यह चोपड़े पूरा जला दिए वो कुछ किनारे कर रख दिए हैं। अगर किनारे रखे होंगे तो कभी भी बुद्धि उनमें जाएगी। जलाकर खत्म किया वो कभी-कभी देखने की दिल होती है।
अभी बहुत समय पहले की ये बातें हैं।
जी।
व्यापारी लोग अपने पूरा ही बही खाता रखते थे, जिसको परमात्मा यहाँ चौपड़ा शब्द यूज कर रहे हैं।
जी।
तो उस बही खाते के अंदर पूरे हिसाब लिखे होते थे, कितना फायदा हुआ, कितना घाटा हुआ, क्या क्या हमें कमाई हुई, वो सब लिखते रहे, अकाउंट्स रखते थे, उसको चौपड़ा कहते हैं।
हम्म। अकाउंट्स रखते।
तो दिवाली के दिन व्यापारी लोग वो चौपड़े को एक को बंद करते हैं, पुराने को बंद करते हैं, फिर दूसरे दिन से नया चौपड़ा शुरू करते हैं, फिर से लिखना शुरू करते हैं। तो परमात्मा भी हम सबको सच्ची दिवाली का एक अर्थ बताते हैं। एक तो आत्मा रूपी दीपक सदा जगा रहे, माना उसमें परमात्मा की स्मृति का घृत पड़ता रहे, कभी बुझे नहीं, कभी टिमटिमाए नहीं। दीपक अगर सदा जगा हुआ है, प्रकाशित है आत्मा, तो कभी भी अंधकार में ठोकर नहीं लगेगी।
हम्म।
तो एक तो आध्यात्मिक रहस्य ये है कि हम आत्मा रूपी दीपक को जगा करके रखें, स्मृति को पावरफुल रखें।
हम्म। जी।
और दूसरा, जो भी हमारे पुराने हिसाब किताब हैं, जो भी हमारे संकल्प विकल्प चले, कोई ऐसे कर्म हो गए, तो हम उस चौपड़े को सिर्फ बंद नहीं करें, लेकिन उसको जला दें। क्योंकि अगर बंद करके रख लिया पास में, तो कभी भी देखने की उसके ऊपर नज़र जाएगी, उस पर फिर से हमारा ध्यान जाएगा। और जो पास्ट की बातें हैं, उन पास्ट की कमज़ोर बातों को बार बार याद करता है, वो कभी भी इस मार्ग में आगे नहीं बढ़ सकता है। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं, जो कुछ पास्ट में हुआ, कोई भी ऐसे संस्कार थे, देह अभिमान के कारण कई बार कई गलतियां होती हैं किसी से भी, तो उन गलतियों को बार बार रिवाइज नहीं करो, उस चौपड़े को बार बार देखो नहीं खोल करके, उसको जला दिया, वो ख़त्म हो गया। तो जब वो भान रहेगा कि ये हमने बाबा के आगे, परमात्मा के आगे दे करके स्वाहा कर दिया, समाप्त कर दिया, तो उस पर ध्यान नहीं जाएगा। कमजोरियां बार बार ध्यान पर नहीं रहेंगी, तो आगे के लिए आप अच्छे अच्छे बातों का चिंतन करके आगे बढ़ सकते हो। तो इसलिए जैसे दीपावली का एक दृष्टांत दे करके परमात्मा हमारे पुरुषार्थ को, बीती को बिंदी लगाना सिखा रहे हैं कि जो भी ऐसी गलतियां हुई उनको फुल स्टॉप लगाओ और आगे के लिए श्रेष्ठ कर्म करने की नया चौपड़ा शुरू करो।
बिल्कुल, सब इन्हीं से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि कोई चीज़ ऐसी होती है जिससे डर लगता है तो उसको किनारे रखने के बजाय भस्म किया जाता है। झूठी चोपड़ी बनाने वाले गवर्नमेंट से डरते हैं, इसलिए वह कागज़ जलाकर भस्म कर देते हैं। इस रीति पुरानी स्मृति का चोपड़ा व रजिस्टर बिल्कुल जलाकर खत्म करके जाना। एक होता है किनारे करना और दूसरा होता है बिल्कुल जला देना। रावण को सिर्फ मारते नहीं हैं, लेकिन साथ साथ जलाते भी हैं। तो इनको भी सिर्फ अगर किनारे रखा है तो वह भी निशानी रह जाएगी।
वास्तव में शरीर को भी जब संस्कार करते हैं, अंतिम संस्कार करते हैं, तो जलाने के बाद, शरीर को जलाने के बाद जो उसके अस्थियाँ बचती हैं, थोड़ी हड्डियाँ बच जाती हैं जो, उनको भी पानी में प्रवाहित कर देते हैं, उनको भी छिपा के नहीं रखते हैं।
जी।
कहते हैं अगर उनको भी कहीं छिपा के किसी ने रखा तो उसमें भूत प्रवेश हो जाएंगे।
जी।
तो जब ये एक दृष्टांत बना हुआ है तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि कोई भी ऐसी बातें जो गलत हो गई हैं, जो गलतियां हुई हैं देह अभिमान के कारण, उनको कहीं भी छिपा के नहीं रखना, नहीं तो उसमें भूत प्रवेश हो जाएंगे। माना कोई ना कोई उन बातों को आप याद करेंगे तो दुखी होते रहेंगे। इसलिए भूतकाल कहते हैं, भूत को याद नहीं किया जाता, बीती को भूतकाल कहा जाता है।
हम्म।
तो उसमें भूत प्रवेश न हो, हमारा विकारी संस्कार फिर से इमर्ज न हो, इसलिए उन बातों को जला दो। और जलाने की विधि है, योग युक्त हो करके परमात्मा की याद में जब पावरफुल योग करते हैं तो योग को अग्नि कहा जाता है। जहाँ लगन है, बहुत प्यार है परमात्मा के, वो अग्नि का काम करता है। और उस अग्नि के अंदर उस संस्कार रूपी जो बीतती हुई अस्थियां पड़ी हैं उनको हम जला सकते हैं, भस्म कर सकते हैं, ताकि उनकी बार बार स्मृति ना आए।
हम्म।
इसलिए उसको छिपा के नहीं रखना। बहुत अच्छा दृष्टांत परमात्मा ने यहाँ दिया है कि अगर कोई चोपड़ा रखा होता है, छिपाया हुआ होता है, कभी अचानक छापा पड़ता है और पकड़ा जाता है, तो उसके पूरे जो भी उनकी गलतियां हैं पिछली, वो सब गवर्नमेंट के हाथ में आ जाती है। इसलिए वो लोग भी डरते हैं कोई चीज़ छिपी हुई ना रखें, जो भी कुछ हुआ है उसको जला दें। तो परमात्मा हम सबको ये अलौकिक रीति बता रहे हैं कि हमारे संस्कारों में कुछ ऐसी गलतियां अगर हुई हैं किसी कारण से, तो उनको हम छिपा के न रखें, उनको जलाएं, उन संस्कारों को जैसे संस्कार कर दें, और कोई भी स्मृति है तो उनको ज्ञान सागर में बहा दें, पानी के अंदर डाल दें, ताकि उनकी स्मृति बार बार रिवाइज न हो।
हम्म। हम्म।
इसलिए बीती को बिंदी लगाना, इसको कहते हैं उसको जला देना।
हम्म। और परमात्मा कहते हैं कि कहीं समझते हैं कि अगर थोड़ा बहुत रोब के संस्कार अपने में न रखें तो प्रवृत्ति कैसे चलेगी। वह थोड़ा बहुत अगर लोभ के संस्कार भिन्न रूप में न होंगे तो कमाई कैसे कर सकेंगे। वह अहंकार का रूप न होगा तो लोगों के सामने पर्सनैलिटी कैसे देखने में आएगी। ऐसे ऐसे कार्य के लिए अर्थात आईवेल के लिए थोड़ा बहुत पुराने संस्कारों का खजाना जो है उनको छिपा कर रखते हैं। ये संस्कार ही धोखा देते हैं। ये कोई पर्सनैलिटी नहीं, वह इस पुराने संस्कारों का रूप प्रवृत्ति को पालन करने का साधन नहीं है। पुराने संस्कारों का लोभ रॉयल रूप में होता है, लेकिन है लोभ का अंश।
वास्तव में इसको लोग विकारों को छोड़ना नहीं चाहते तो कहते हैं।
जी।
कि ये से इसके बिना काम कैसे चलेगा।
बिल्कुल।
मान लो आज बच्चे हैं, वो सुधरते नहीं हैं, तो उनको डांटना पड़ेगा, मारना पड़ेगा, उनके ऊपर गुस्सा तो करना ही पड़ेगा।
जी।
आज हमारे घर में अगर नौकर हैं, उनको हम डांटेंगे नहीं तो काम नहीं करेंगे।
हुँ।
लोगों ने अपना एक भाव बना लिया, दृष्टांत ऐसे देते हैं जैसे वो छोड़ना ही नहीं चाहते, उसको पकड़ के रखा है।
कहते हैं क्या करें, ये तो ऐसा होता है।
वो करना ही पड़ेगा।
हुँ।
हम अगर नहीं अगर झूठ बोलेंगे तो हमारा बिजनेस कैसे चलेगा, झूठ बोलना ही पड़ेगा।
हाँ जी।
तो ऐसे कुछ मिसाल लेकर के अपने आप को कमज़ोर कर रहे हैं। परमात्मा हम सबके हर संस्कार को, जो भी छोटा बड़ा नेगेटिव संस्कार को ख़त्म करना चाहते हैं, चाहे लोभ का है, चाहे क्रोध का है, चाहे अहंकार का है। ये कोई हमारी पर्सनैलिटी नहीं है। पर्सनैलिटी तो ये है कि हम कितने नम्र चेत हैं, कितने निर्माण चेत हैं। कुछ भी हो जाता है हम बहुत शीतल बोल में मधुर हैं, तो वो पर्सनैलिटी का प्रभाव पड़ता है। लेकिन हमने अपनी कमी कमजोरियां और ऐसे संस्कारों को समझा, इसके बिना काम ही नहीं चलेगा।
हम्म।
लोग जब छोड़ना नहीं चाहते हैं तो समझते हैं इसके बिना चलेगा कैसे, ये तो करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल।
परमात्मा कहता है बच्चे अगर तुमने उसको आईवेल के लिए भी उस संस्कार को छिपा के रखा है, कभी भी वो रूप बड़ा हो सकता है, कभी भी बड़े रूप में वो सामने आ सकता है। इसलिए जो भी है अंश मात्र भी, उसको तुरंत समाप्त करो। परमात्मा आत्मा को संपूर्ण पावन बनाना चाहता है।
हम्म।
जिस तरह से आत्मा संपूर्ण पावन इस सृष्टि मंच पर आई थी, बीच में देहमान के कारण उसके अंदर ये नेगेटिव संस्कार आ गए, बुराइयां आ गई, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार आ गए। अब समय है वापस जाने का। जब हमको नया पार्ट बजाना है, इस कलयुग के पार्ट को पूरा करके हम अपने घर जाएं, परम धाम जाएं और फिर नई सृष्टि में हमारा अवतरण हो, तो ये संस्कार जो कमजोर संस्कार हैं वो हमें नई सृष्टि में नहीं ले जाने हैं, सतयुगी सृष्टि में नहीं ले जाने हैं। इसलिए इसी समय परमात्मा हमको इस कलयुग के अंत में आत्मा को संपूर्ण पावन बनाना चाहते हैं और संपूर्ण पावन बनाने में पांचों विकार किसी न किसी रूप में जो अंश मात्र भी छिपे हुए हैं उनको समाप्त करना है और उसके लिए योग अग्नि को प्रज्वलित करना है।
हम्म। बिल्कुल।
जितना हमारी योग अग्नि प्रज्वलित होगी ये संस्कार समाप्त हो जाएंगे। इसलिए कभी भी प्रवृत्ति में रह करके ये बहाना न दें कि इसके बिना काम ही नहीं चलेगा, सब चल रहे हैं। हमारी हजारों प्रवृत्ति में रहने वाले भाई बहनें घरग्रस्त में रह करके अपने आप को इतना निर्लोभी, निरहंकारी, नम्रचित बना करके चल रहे हैं। तो अगर योग अभ्यास वो कर रहे हैं और उनकी लगन है कि ये कलयुग का पाठ पूरा हो रहा है, अभी नया खाता नया भी हिसाब किताब हमें नहीं बनाना है, तो अंदर से अगर निश्चय पक्का है तो इन विकारों को जीता जा सकता है।
बिल्कुल, और वैसे भी भाई साहब पहले भी समाज के अंदर जब ये सब चीज़ें नहीं थी इतनी ज़्यादा, तो समाज के अंदर बहुत अच्छी संपन्नता थी और जैसे-जैसे ये विकार बढ़ते जा रहे हैं, उल्टा सभी लोगों के अंदर कमी, कमज़ोरियाँ और स्थूल रूप में भी उनके जीवन के अंदर दुख अशांति बढ़ती ही जा रही है।
कलयुग के अंतिम समय में तो अति में जा रहे हैं ना सब, हर विकार अति में जा रहा है और वो समझ रहा है इसके बिना आप काम ही नहीं चलेगा, इसके ज़रूरत है इसकी।
हाँ जी। जी। जी।
लेकिन परमात्मा कहता है ज़रूरत नहीं है, इसके कारण ही दुख अशांति बढ़ रहा है।
बिल्कुल।
ये बीज को जब तक जलाया नहीं है तब तक दुख अशांति समाप्त नहीं होगा।
बिल्कुल सही बात है।
परेशानियों के लिए आप कितना भी कार्य कर लो, ये खत्म हो जाए, ये खत्म हो जाए। आज लोग बलात्कार के बारे में, हिंसा के बारे में बहुत सारे कानून बनाते हैं, सजाएं नियुक्त करते हैं, फिर भी ये घटनाएं रुक रही हैं क्या?
जी।
दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि बीज को समाप्त करने पर ध्यान नहीं है।
बिल्कुल।
परमात्मा इसके बीज को खत्म करना चाहता है।
हुँ।
बीज है देहाभिमान।
जी।
जब तक व्यक्ति आत्म अभिमानी नहीं बना, जब तक स्वयं की पहचान उसके पास नहीं है, तब तक ये घटनाएं रुक नहीं सकती।
बिल्कुल।
इसलिए आध्यात्मिक ज्ञान ये कहता है कि उसको सही दिशा दी जाए, उसको आत्मा का सत्य परिचय दिया जाए और उसको सत्य परिचय के साथ साथ परमात्मा से कनेक्ट कराया जाए, ताकि जो उसके अंदर कमी कमजोरियां हैं परमात्मा की शक्ति लेकर के वो पावरफुल बने और पावरफुल बन करके अपनी कर्मेंद्रियों को जीत ले। तो कोई भी अपराध नहीं होगा, कभी हिंसा नहीं होगी, बलात्कार नहीं होंगे, गलत काम नहीं होंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है। वैसा परमात्मा कहते हैं कि ऐसी चेकिंग करनी चाहिए जो ज़रा भी कहाँ कोने में कोई ऐसे पुराने संस्कार रहे हुए तो नहीं है। मोह भी होता है, प्रवृत्ति तरफ ज़्यादा अटेंशन जाए, यह भी रॉयल रूप में मोह का अंश है। यह बेहद की प्रवृत्ति तो 21 जन्म साथ चलती है और वह प्रवृत्ति कर्म बंधन को चुकतू करने की प्रवृत्ति है। तो चुकतू करने वाले प्रवृत्ति की तरफ ज़्यादा अटेंशन देते और इस तरफ कम अटेंशन देते हैं, तो यह मोह ममता का रॉयल रूप नहीं हुआ।
जिनमें जरा भी मोह होता है ना, सारा दिन उनके प्रति संकल्प चलते रहते हैं।
जी।
किसी को एक बच्चा होता है तो उस बच्चे के प्रति उनका इतना अटैचमेंट होती है, भले ज्ञान में है, समझ रहे हैं कि ये सब आत्माएं आई हैं, हिसाब किताब हैं, चुकतू कर रहे हैं सब, लेकिन फिर भी उनके प्रति इतनी अटैचमेंट होती है, उसको देखेंगे, उसके बारे में बहुत चिंतन करेंगे, सारा दिन उसके प्रति ख्याल चलते रहेंगे। परमात्मा कहता है ज़्यादा अटेंशन दे रहे हो माना आपका मोह है।
हम्म।
बेहद की प्रवृत्ति के लिए समय नहीं है, ईश्वरीय सेवाओं के लिए समय नहीं है, और दिन रात अपने एक बच्चे को, एक परिवार को संभालने के लिए सारे संकल्प चल रहे हैं। परमात्मा तो विश्व परिवर्तन के लिए आया है और अपने बच्चों को 21 जन्मों की गारंटी देता है कि बच्चे 21 जन्म तक तुम शुद्ध प्रवृत्ति के अंदर रहोगे। इसलिए हद की प्रवृत्ति में जो मोह है, जो हमारे विचार अटके हुए हैं, बार बार उनकी तरफ ध्यान जा रहा है, उसके लिए हम बहुत सा समय दे रहे हैं। इसकी बजाय अगर हम इसकी तरफ समय देंगे।
ये प्रवृत्ति हमारी 21 जन्म तक साथ चलेगी।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है ये मोह की जो रगें हैं, जो बार बार लौकिक की तरफ ध्यान जा रहा है, इससे अपने को डिटैच करो, सेवा करो, पालना करो, उनको आगे बढ़ाओ, उनको पैर पर खड़ा करो, वो समर्थ बने, लेकिन बार बार उनकी तरफ ध्यान दे करके समय देना, बोलना, करना और इधर समय न देना, तो बैलेंस नहीं है। तो बैलेंस की तरफ ध्यान खिंचवाते हैं परमात्मा कि इस समय अंतिम समय में जबकि हिसाब किताब चुकतू करने का समय है, तो कर्म बंधन बनाओ नहीं, नए नए कर्म बंधन क्रिएट कर रहे हैं, चुकतू करने के समय बना रहे हैं, तो ये समझदारी नहीं है।
बिल्कुल। सही बात है। समय की पहचान होनी बहुत ज़रूरी है।
अगर समझ है, ज्ञान है कि सब समय पूरा हो रहा है, कोई चीज़ मानो समाप्त करनी है, समेटना है, और समेटने के समय हम उसका विस्तार कर रहे हैं, फैला रहे हैं, तो उसकी समझ की कमी कहेंगे ना।
बिल्कुल सही बात है। इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि यह अंश वृद्धि को पाते पाते विघ्न रूप बन विजयी बनने में हार खिला देते हैं। इसलिए प्रवृत्ति वाले भले मोटे रूप में महादानी महाज्ञानी भी बने, लेकिन यह किनारे किए हुए विकारों के वंश के अंश भी खत्म करना है, यह भी अटेंशन रखना है। बिल्कुल ज़रा भी किसी भी कोने में पुराने खजाने की निशानी ना हो। इसको कहा जाता है मर जीवा व सर्वंश त्यागी व सर्व समर्पण व ट्रस्टी व यज्ञ के स्नेही व सहयोगी।
बहुत सारे टाइटल परमात्मा ने दे दिए, क्योंकि जब प्रवृत्ति में रहते हैं तो बैलेंस जरूरी है, बैलेंस तोड़ना नहीं है, लेकिन परमार्थ और व्यवहार दो बातों का बैलेंस है।
जी।
परमार्थ के लिए कितना समय हम दे रहे हैं, माना अपनी उन्नति, दूसरों की उन्नति, परमात्मा के कार्य के प्रति हमारा कितना समय लग रहा है, और जो व्यवहार है, जो प्रवृत्ति हमें मिली है संभालने के लिए, उसमें कितना समय जा रहा है।
जी।
लेकिन कोई ना कोई अंश, कोई ना कोई कोने में जैसे कोई संस्कार छिपा के रखा है, किसी भी विकार का, किसी भी बुराई का, किसी भी संबंध का, मेरेपन का, उस पर ध्यान नहीं है कि इसको समाप्त करें। ये जब समाप्त होगा तब हम समर्पण होंगे, संपूर्ण जैसे हम अर्पण हो गए, तभी हम ट्रस्टी कहलाएंगे, तभी हम बाबा के आगे जैसे बिल्कुल न्यौछावर हो गए। तो परमात्मा हम सबको कहता है कि ये समय जो है, ये अभी अधिक अपने लौकिक प्रवृत्तियों के पीछे समय देने का समय नहीं रहा। किसी भी संस्कार को एक झटके से खत्म करो, झटकू जैसे बलि चढ़ाते हैं ना, तो एक धक से मारते हैं। तो परमात्मा कहता है स्थूल बात नहीं है ये, सूक्ष्म में भी जब मरजीवा बन गए, जब उस संसार से मर गए, तो बार-बार उसकी तरफ ध्यान देना, बार-बार उसका विचार चलाना, इसकी आवश्यकता नहीं।
बिल्कुल। भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि ज़रा भी निशानी न रहे। निशानी होने के कारण ही बुद्धि का निशाना नहीं लग सकता है।
ऐसा ऊंचा पेपर देना है। छोटे-छोटे पेपर से पास होना बड़ी बात नहीं है, लेकिन सूक्ष्म महीन पेपर से पास होना यह है पास विद ऑनर की निशानी। तो अब समझा कि क्या करना है। अपनी पुरानी चोपड़ी पूरी जला कर जाना, इतना फोर्स भरे ये भी बहुत है।
इसके लिए बहुत सूक्ष्म चेकिंग चाहिए। कई बार हमें अपनी कमजोरियों का पता नहीं चलता और ऐसे जैसे नेचुरल चल रहे हैं, बार बार जब समय आता है ना तो वो अटैक होते रहते हैं, उमंग उत्साह खत्म हो जाता है, कोई बात आती है तब पता चलता है कि इसने कितना पुरुषार्थ किया है।
जी।
इसके लिए बहुत समय से जब ज्ञान मार्ग में हम चलते हैं, ईश्वरीय ज्ञान को ग्रहण करते हैं, तो एकांत में बैठ करके अपनी रस्सियों को चेक करना चाहिए। बुद्धि कहाँ कहाँ जाती है, सूक्ष्म रस्सियाँ हैं, बहुत सूक्ष्म चेकिंग चाहिए।
जी।
अगर यथार्थ योग नहीं लग रहा है तो जरूर कहीं ना कहीं बुद्धि किसी रस्सी में बंधी हुई है। संबंधों की रस्सियाँ हैं, साधनों की रस्सियाँ हैं, कई प्रकार के हमने कर्म बंधन बनाए हुए हैं और उन कर्म बंधनों पर ध्यान नहीं जा रहा है। बैठते हैं एक मिनट दो मिनट मुश्किल से परमात्मा की याद में एकाग्र हो पाते, महावाक्य सुन लेते हैं, आते हैं, नियम पालन करते हैं, लेकिन अपनी उन रस्सियों को काट नहीं पाते हैं। और उसका कारण है कि वो समझते हैं तो सब चलता ही है, ये तो होता ही है, लेकिन ये अभी समय आ गया है कि इन सूक्ष्म रस्सियों को काटें, नहीं तो ये खींच ले जाएंगी, हमको आगे उड़ने नहीं देंगी, बढ़ने नहीं देंगी।
बिल्कुल।
फिर कर्म बंधन का हिसाब आत्मा को अंत समय बहुत दुखी करेगा।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा हम सबका ध्यान खिंचवाते हैं कि इनकी सूक्ष्म चेकिंग करो और सूक्ष्म चेकिंग करके कोई भी संस्कार, कोई भी कर्म बंधन, कोई भी रस्सी है तो उसको ज्ञान योग की कैंची से काटो, निर्बंधन बन जाओ, स्वतंत्र बन जाओ, तब सहज उड़ सकोगे।
हम्म।
जैसे आत्मा जब इस शरीर से निकलती है, शरीर छोड़ती है, कहीं भी अगर बुद्धि अटकी होती है तो आत्मा को शरीर छोड़ने में बहुत मेहनत लगती है।
जी।
जल्दी उसके प्राण निकलते नहीं हैं जब तक उसकी वो अंतिम आस पूरी नहीं होती।
जी।
इसलिए परमात्मा कहता है जब चलना है, इससे निकलना है, तो ये जो रस्सियां बंधी हुई मोह ममता की, पदार्थों की, किसी साधन सुविधाओं की, पहले कट करो। कट तभी कर सकोगे जब उसको बहुत चेक करोगे, सूक्ष्म जांच करोगे, राइट नहीं है, यहाँ क्यों बुद्धि जा रही है, क्या लेके जाएंगे, क्या लेके आए थे।
बिल्कुल। हम्म।
जब हम अपने आप से बातें करेंगे तो हमें अपनी जांच होती रहेगी, पता चलेगा और उसको हम परिवर्तन कर सकेंगे।
बिल्कुल। अब भाई साहब कई बार इंसान सोचता है कि मैं अकेले में बैठकर परमात्मा को याद करूं, तो जब वो अकेले में है परमात्मा को याद कर रहा है तब तो बहुत अच्छा है, लेकिन जैसे ही वो सोसाइटी में आता है, लोगों के कांटेक्ट में आते हैं, तो उसको उन बातों से थोड़े सा अच्छा नहीं लगता है, उनके बीच में अच्छा नहीं लगता है।
तो ऐसे में वो पुराने संस्कार समझो क्रोध के या कुछ इच्छाओं के फिर से उत्पन्न हो जाते हैं इंसान के और उसे लगता है कि क्यों ये लोग ऐसा कर रहे हैं। तो फिर इसे क्या कहेंगे कि हमने भस्म किया था फिर से उजागर हो गए?
भस्म नहीं कर पाया। कोई भी बीज को अगर जला दिया जाए तो उससे अंकुर नहीं निकल सकता, कभी भी उगेगा नहीं, चाहे कितनी भी हवा पानी वायुमंडल उसको मिले।
जी।
अगर योग को अग्नि रूप में परिवर्तन किया, बहुत शक्तिशाली याद किया, तो संस्कारों का जो बीज है, क्रोध का है, काम का है, कई ऐसे गुप्त संस्कार छिपे हुए हैं, और जब ऐसा माहौल आता है, जब ऐसा वायुमंडल बनता है तो बाहर आ जाते हैं, क्योंकि उसको हमने दबाया हुआ है, अच्छे संग से, अच्छे वायुमंडल में रह करके, ज्ञान से, योग से दबा दिया है, लेकिन उस बीज को छिपा करके जलाया नहीं, उसको जलाना पड़ेगा।
जी। जी। हम्म। हम्म।
तो परमात्मा हमको यही सिखाते हैं कि योग अग्नि में संस्कारों के बीज को जलाओ। उसके लिए बहुत शक्तिशाली याद चाहिए, बहुत पावरफुल योग चाहिए, जिसमें इतनी अच्छी एकाग्रता हो जो योग अग्नि का रूप बन जाए।
हम्म।
जैसे कोई अग्नि प्रज्वलित की जाती है तो उसमें कोई भी चीज आएगी तो उसका रूप बदल जाएगा।
बिल्कुल।
ऐसे ही जब परमात्मा की एक रस स्थिति में हम टिक जाते हैं, उसकी याद में टिकते हैं, वो योग इतनी एकाग्रता वाला होता है जिसमें वो संस्कार अपने आप समाप्त होते हैं। और ऐसा योग करने के लिए लोगों के पास समय नहीं है।
हम्म। हाँ जी।
कोई पाँच मिनट दस मिनट बैठता है, फिर अपनी बुद्धि चलाने शुरू कर देता है। कईयों का योग लगता ही नहीं है, कहते मज़ा ही नहीं आता, क्योंकि संस्कारों पर ध्यान नहीं है, कर्मों पर ध्यान नहीं है, अपने लिए समय नहीं दे रहे हैं, अपने से बातें नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो आवश्यकता है कि हम अपने आप को समय दें, अपने आप को पढ़ाएं और एकांत में कुछ समय बैठ करके अपने आप को देखें। आत्मा रूपी हीरा कितना पावन है, कितना शुद्ध बना है, कब कभी कभी चेक करना चाहिए। और जब चेक करेंगे तो अपने आप परमात्मा के साथ शक्ति कनेक्शन जोड़ करके उन संस्कारों को हम भस्म कर सकते हैं, नहीं तो वो संस्कार कभी भी मर्ज हो सकते हैं।
बस अब आज हमने बहुत ही स्पष्टता से जाना कि कैसे हमें अपनी बुद्धि को क्लीन क्लियर रखना है और अपने आप को अनेक विकारों के अंश मात्र से भी दूर रखना है। इस सब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए हमें अपने अंदर छिपी हुई कमी, कमजोरियों और अपने विकारों को यथार्थ रीति चेक करके उन्हें सदा के लिए भस्म ज़रूर करना है। और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अकेले में बैठकर अपने आप से बातें करें, अपनी चेकिंग करें और अपनी कमज़ोरियों को परमात्मा की याद से भस्म करें। दर्शकों, यदि आपके मन में आज के एपिसोड से संबंधित कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त मुरली के साथ हम आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। Omshanti.
मुख्य सार, धोखा देने वाले कुछ सूक्ष्म संस्कार। कई समझते हैं कि थोड़ा बहुत रोब के संस्कार के बिना प्रवृत्ति कैसे चलेगी, थोड़ा बहुत लोभ के संस्कार ना होंगे तो कमाई कैसे कर सकेंगे, अहंकार का रूप ना होगा तो लोगों के सामने पर्सनैलिटी कैसे दिखेगी। कुमारों में जेब खर्च का संस्कार, प्रवृत्ति मार्ग वालों में कुछ न कुछ आईवेल के लिए किनारे रखने का संस्कार। इसलिए किनारे किए हुए विकारों के वंश के अंश को भी खत्म करना है। छोटे-छोटे पेपर से पास होना बड़ी बात नहीं, सूक्ष्म महीन पेपर से पास होना ये है पास विद ऑनर की निशानी।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें अमूल्य Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G.